Hello, I welcome you all on the engineer Sahil ka Gyan YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Deadlock के बारे में, और जो Deadlock टॉपिक है ना वो RTU के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, अब सबसे पहले हम समझते हैं कि Deadlock होता क्या है। देखो, जितनी भी प्रोसेस होती है ना सिस्टम के अंदर, उनको क्या चाहिए होता है, कुछ रिसोर्स चाहिए होता है। और रिसोर्स जैसे कि सीपीयू चाहिए उनको, या फिर हम बात करें उनको क्या चाहिए, फाइल स्टोरेज चाहिए, और क्या चाहिए, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस चाहिए इनको। तो ये जो सारे रिसोर्सेज है ना, ये प्रोसेस को चाहिए होते हैं। क्यों चाहिए? ताकि ये जो प्रोसेस है एग्जीक्यूट हो पा-, हो जाए, ताकि ये जो प्रोसेस है वो क्या हो पाए, एग्जीक्यूट हो पाए। तो जैसे ही प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी तो क्या करेगी, जितने भी रिसोर्सेज है ना प्रोसेस, इन सबको क्या कर देती है, रिलीज कर देती है। ये कॉन्सेप्ट होता है। अब अगर हम बात करें जैसे मल्टी प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट के अंदर, तो मल्टी प्रोग्रामिंग में क्या होता है, जो प्रोसेस होती है ना वो तो क्या होती है, मल्टीपल होती है, लेकिन जो रिसोर्सेज होते हैं ना वो क्या है, लिमिटेड होते हैं। ये जो रिसोर्सेज हैं वो कितने हैं, लिमिटेड है। और जो, अ, मल्टी प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट है तो पुराना प्रोसेस कितनी होगी, मल्टीपल होगी। तो क्या करता है कि जो प्रोसेस है रिसोर्स के लिए रिक्वेस्ट करेगा, अगर रिसोर्स उस वक्त फ्री है तो वो उस प्रोसेस को मिल जाएगा, लेकिन अगर वो रिसोर्स फ्री नहीं है तो क्या होगा, ये जो प्रोसेस है, फॉर एग्जांपल पी वन ने रिक्वेस्ट किया आर वन रिसोर्स के लिए, लेकिन ये जो आर वन रिसोर्स है ना ये फ्री नहीं था, ये पी वन ने रिक्वेस्ट किया इस आर वन रिसोर्स के लिए, और ये जो आर वन रिसोर्स है वो किसके पास में है, पी टू के पास में है। तो ये जो आर वन रिसोर्स है वो फ्री नहीं है, तो ये क्या होगा, जो प्रोसेस पी वन होगी ना वो कहाँ पे चली जाएगी, वेटिंग स्टेट के अंदर चली जाएगी, ठीक है। और ये अपनी वेटिंग स्टेट को ना चेंज भी नहीं कर पाएगी। क्यों, क्यों नहीं चेंज कर पाएगी, क्योंकि जो आर वन रिसोर्स जिसको चाहिए, पी, पी वन को क्या चाहिए, आर वन रिसोर्स चाहिए, लेकिन आर वन रिसोर्स किसने हेल्ड किया हुआ है, पी टू प्रोसेस ने हेल्ड किया हुआ है। और जो पी टू प्रोसेस है वो भी इस आर वन जो रिसोर्स है ना उसको फ्री नहीं कर रही है। तो इस सिचुएशन को क्या बोला गया है, Deadlock बोला गया है। तो हम ये बोल सकते हैं कि Deadlock क्या है, एक सिचुएशन होती है जहां पे क्या होता है, जो सेट ऑफ जो प्रोसेस होती है ना वो ये ब्लॉक हो गया। तो जो सेट ऑफ जो प्रोसेस है ना वो ब्लॉक हो जाती है, क्योंकि जो हर प्रोसेस है ना उसने क्या किया है, एक रिसोर्स को तो हेल्ड किया हुआ है और ये दूसरे रिसोर्स का वेट कर रही है, और जी जिस रिसोर्स का वेट कर रही है ना वो किसी दूसरे प्रोसेस ने एक्वायर किया हुआ है। तो इसका ये डायग्राम है। तो देखो डायग्राम क्या बोल रहा है, यहाँ पे पी वन प्रोसेस है और पी टू प्रोसेस है, यहाँ पे रिसोर्स वन है और रिसोर्स टू है। तो जो प्रोसेस पी वन है ना उसने क्या किया हुआ है, कौन से रिसोर्स को होल्ड किया हुआ है, रिसोर्स वन को होल्ड किया हुआ है। और ये किस, किस रिसोर्स के लिए वेट कर रहा है, रिसोर्स सेकंड के लिए वेट कर रहा है। लेकिन जो रिसोर्स सेकंड है वो किसको मिला हुआ है, इस प्रोसेस पी टू के पास में। और जो प्रोसेस पी टू है वो किसके लिए वेट कर रहा है, रिसोर्स वन के लिए वेट कर रहा है। तो ये जो सिचुएशन अकर हुई ना इसको क्या बोला गया, Deadlock बोला गया है।
जो Deadlock है उसको एक एग्जांपल से और समझते हैं। देखो यहाँ पे कितनी प्रोसेस है, तीन प्रोसेस है, पी वन, पी टू और पी थ्री, और तीन क्या है, अलग अलग रिसोर्सेज है, आर वन, आर टू और आर थ्री। तो क्या है यहाँ पे जो आर वन रिसोर्स है वो किसको असाइंड है, पी वन प्रोसेस को। आर टू जो रिसोर्स है किसको असाइंड है, पी टू प्रोसेस को। और जो आर थ्री रिसोर्स है वो किसको असाइन है, प्रोसेस पी थ्री को। तो देखो जो पी वन प्रोसेस है वो एग्जीक्यूट हो रही है, कुछ समय के बाद में क्या हुआ, जो पी वन प्रोसेस है उसको अपने आप को कंप्लीट करने के लिए रिसोर्स सेकंड की जरूरत पड़ी। लेकिन क्या होगा, ये जो पी वन है ना अपने एग्जीक्यूशन को हॉल्ट कर देगा, अपने एग्जीक्यूशन को कंप्लीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो आर टू रिसोर्स है वो किसके पास में है, पी टू के पास में है। पी टू ने उसको एक्वायर किया हुआ है और उसको रिलीज नहीं कर रही है। ऐसे जो प्रोसेस पी टू है ना वो क्या करेगी, रिसोर्स आर थ्री के लिए डिमांड कर रही है, और आर थ्री किसके पास में है, प्रोसेस पी थ्री के पास में है। तब क्या होगा, जो प्रोसेस पी टू है वो भी अपने एग्जीक्यूशन क्या कर देगी, यहाँ पे स्टॉप कर देगी, क्योंकि वो बिना आर थ्री के अपने आप को कंप्लीट नहीं कर सकती है। और सेम ऐसे ही जो प्रोसेस पी थ्री है वो क्या करेगी, किसके लिए डिमांड कर रही है, देखो यहाँ पे रिसोर्स आर वन के लिए डिमांड कर रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो प्रोसेस पी थ्री है वो भी क्या करेगा, अपने एग्जीक्यूशन को स्टॉप कर देगा, क्योंकि इसे भी अपने एग्जीक्यूशन को कंप्लीट करने के लिए रिसोर्स आर वन की जरूरत है, और आर वन किसके पास में है, प्रोसेस पी के पी वन के पास में। तो देखो इस सिनेरियो में क्या हो रहा है, जो तीनों प्रोसेस है ना वो क्या बना रही है, एक साइकिल को बना रही है, और जो तीनों प्रोसेस है वो क्या है, प्रोग्रेस नहीं कर पा रही। तीनों प्रोसेस किसमें चली गई, वेटिंग के अंदर चली गई, ठीक है। और हम ऐसे भी बोल सकते हैं, अभी यहाँ पे क्या हो गया, ये जो ब्लॉक हो गई है, ये जो तीनों प्रोसेस कैसी हो गई है, ब्लॉक हो गई है। तो इस और ये तीनों प्रोसेस ही क्या कर रही है, ब्लॉक होने के बाद में आगे ये तीनों प्रोसेस क्या हो गई है, ब्लॉक हो गई है, और कोई भी प्रोसेस अपने एग्जीक्यूशन को कंप्लीट नहीं कर पा रही है। तो जो सिचुएशन है ना, इस सिचुएशन को Deadlock बोला गया है। अब हम बात करते हैं सिस्टम मॉडल के बारे में। तो देखो जितनी भी प्रोसेस होती है ना सिस्टम के अंदर, उनको कुछ रिसोर्सेज चाहिए होते हैं अपने आप को एग्जीक्यूट करने के लिए। और ये जो रिसोर्सेज होते हैं ना वो कैसे चाहिए होते हैं, एक उनका सीक्वेंशियल ऑर्डर होता है उनका, जिस जिस ऑर्डर में उनको जो जिस ऑर्डर में चाहिए होती है ना रिसोर्सेज, वो कैसा होता है, सीक्वेंशियल ऑर्डर होता है। तो देखो सिस्टम मॉडल की बात कर रहे हैं, अब हम बात करते हैं सिस्टम मॉडल के बारे में। तो देखो सिस्टम में जितनी भी प्रोसेस होती है ना उसको अपने एग्जीक्यूशन को कंप्लीट करने के लिए ना कुछ रिसोर्सेज चाहिए होते हैं। और ये जो रिसोर्सेज होते हैं ना वो कैसे ग्रांट होते हैं, सीक्वेंशियल ऑर्डर में मिलते हैं, ठीक है। प्रोसेस को कैसे मिलेंगे ये सारे के सारे रिसोर्सेज, सीक्वेंशियल ऑर्डर के अंदर मिलते हैं। तो उनका ऑर्डर क्या है, पहला है रिक्वेस्ट, फिर है यूज, फिर है रिलीज। तो रिक्वेस्ट के अंदर क्या होता है, जो प्रोसेस होती है ना रिसोर्सेज के लिए क्या करेगी, रिसोर्सेज के लिए क्या करती है, रिक्वेस्ट करेगी। अगर वो रिसोर्स अवेलेबल होगा तो उस प्रोसेस को ये रिसोर्स है ना मिल जाएगा। अगर ये रिसोर्स अवेलेबल नहीं है तो ये जो प्रोसेस है ना इसको कुछ टाइम के लिए वेट करना होता है जब तक ये रिसोर्स अवेलेबल ना हो। तो जैसे ही उस प्रोसेस को ये रिसोर्स मिल गया, उसके बाद में क्या होगा, प्रोसेस उस रिसोर्स को क्या करेगी, यूज करेगी। फॉर एग्जाम्पल प्रिंटर है तो प्रोसेस क्या करेगी, प्रिंट करेगी। यूज करने के बाद में प्रोसेस, प्रोसेस क्या करेगी, उस रिसोर्स को रिलीज कर देगी। यूज करने के बाद में क्या किया, रिलीज कर दिया उस रिसोर्स को। तो ये सिस्टम मॉडल है, इनका ये सीक्वेंशियल ऑर्डर होता है। तो देखो जो भी प्रोसेस है ना, जब भी रिसोर्स के लिए रिक्वेस्ट करेगी ना, तो रिक्वेस्ट करने के बाद में उसको रिलीज करना कंपलसरी होता है, ठीक है। और जो एक प्रोसेस, तो आज की वीडियो में हमने देखा Deadlock की डेफिनेशन और सिस्टम मॉडल के बारे में। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you.